स्वागत है साथियों Indian SHG चैनल पर फिर से एक नए वीडियो के साथ, जहां पर आज हम ग्राम संगठन की dcb rajistar भरना सीखने वाले। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है क्योंकि अब आपके ग्राम संगठन की dcb rajistar आपके ऋण रजिस्टर के आधार पर भरी जाएगी और ऋण रजिस्टर का वीडियो मैंने पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर लिया है, तो जाकर के आप ग्राम संगठन का ऋण रजिस्टर कैसे भरना है वो वहाँ पर देख सकते हैं। अब इसको भरने की क्या आवश्यकता है और क्या-क्या कारण है कि हमें इसे तैयार करना होगा, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम एक साधारण से इसकी परिभाषा जान लेते हैं कि dcb क्या होता है। तो नियत समय तक समूह ग्राम संगठन को भुगतान करने वाली कुल किस्त मांग, भुगतान किया गया कुल किस्त बकाया विवरण को नोट करने वाली पुस्तक को हम dcb rajistar कहते हैं। अब इसकी विशेषता क्या है आप यहाँ पर देख लीजिए। समूह भुगतान करने वाली कुल भुगतान किया गया कुल बकाया विवरण का पता चल सकता है। अब जो भी आपके ग्राम संगठन से समूह ने सीआईएफ की राशि ली होगी, आपको सीआईएफ की वापसी के बारे में इस dcb rajistar के माध्यम से पता चल जाएगा। दूसरी चीज़, प्रारंभ ऋण, शेष ऋण, अंतिम ऋण का यहाँ पर अंतिम शेष की राशि का आपको यहाँ पर पता चल सकता है। ऋण वापसी का आपको परसेंटेज पता चल सकता है और बकाया समूह पर क्या कार्रवाई करनी है उसमें आपको यहाँ पर आसानी होने वाली है। अब लिखने का क्या तरीका है, तो dcb rajistar को ऋण पुस्तक के आधार पर तैयार किया जाता है। मैंने पहले ही आपको बताया कि ऋण पुस्तक आपको यहाँ पर लिखना होगा ग्राम संगठन की। दूसरा, यहाँ पर माह में एक बार ही तैयार करना है। और dcb में हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेगी, समूह का नाम, प्रारंभ ऋण राशि, शेष राशि, भुगतान करने वाली किस्त राशि, ब्याज भुगतान किया गया किस्त राशि या फिर ब्याज बकाया, फिर उसके बाद में आपको किस्त राशि के साथ में फिर से ब्याज बताना है। यहाँ पर अंतिम शेष राशि जो कि वसूली योग्य होगी और प्रतिशत यहाँ पर आपको निकल के आ जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको भी ये तैयार करना है। तो देखिए, तो आज के इस वीडियो में हम तीन बैठक कंटिन्यू लिखना सीखेंगे। यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताऊंगा, सारी चीज़ें हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे ली है और कंटिन्यू तीन बैठक की जानकारी हम यहाँ पर भरना सीखेंगे। अगर से आपको भी प्रिंटेड dcb rajistar चाहिए या फिर ग्राम संगठन स्व सहायता समूह का किसी भी प्रकार का आपको रजिस्टर चाहिए तो इस वीडियो के एंड में मैंने व्हाट्सअप नंबर दे रखा है, आप वहां से संपर्क कर सकते हैं, आप कहीं भी रजिस्टर बुलवा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर सीखते हैं। जैसे हमने ग्राम संगठन का नाम यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर लिया है ABCD, आपको यहाँ पर गांव भर लेना है, ब्लॉक भर लेना है और ये जो माह है हमने एक माह डिसाइड किया है मई का, तो आपको यहाँ पर जो भी बैठक होगी उस माह को यहाँ पर आपको लिख देना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास तीन स्व सहायता समूह देखने को मिल रहे हैं जिनकी हमने जानकारी भरी है और टोटल इनकी प्रारंभिक राशि यहाँ पर कितनी है, तो यहाँ पर सभी की प्रारंभिक राशि एक लाख रुपए आपको देखने को मिल रही होगी। तो हमने जो है जितने भी स्व सहायता समूह हैं उनको हमने यहाँ पर एक लाख रुपए सीआईएफ की राशि दी है, जो कि इनकी प्रारंभिक राशि होती है। इम्पॉर्टेंट ये है कि अब आप इसको किस्तों में वापस कैसे लेंगे और वीओ की dcb rajistar में कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे पिछले माह तक बकाया वाला एक कॉलम है, ये अभी जीरो आएगा क्योंकि हमारी ये पहली बैठक है जहाँ पर हमने सीआईएफ राशि दी है। उसके बाद बकाया के साथ माह की मांग राशि, तो बकाया कब होता है? जब कोई किस्त छूट जाती है या फिर कोई किस्त स्व सहायता समूह पटाता नहीं है, जमा नहीं करता अपने ग्राम संगठन में, तब की कंडीशन में वो किस्त यहाँ पर बकाया में आ जाती है और उसको आपको यहाँ पर इस कॉलम में एंट्री करना है और उसका ब्याज आप यहाँ पर लिखेंगे। इसको हम आगे कंटिन्यू सीखेंगे। हमने एक एग्जाम्पल भी लिया है कि एक स्व सहायता समूह की हमने किस्त को यहाँ पर बाउंस कर दिया है, यानी कि वो एक किस्त बैठक में जमा नहीं कर पाए, तो उसको हमें कैसे एडजस्ट करना है। आगे यहाँ पर इस माह में वापसी, अब जो वर्तमान में इस माह में हम बैठक कर रहे हैं उसमें वापसी की जानकारी हमें यहाँ पर भरनी है। तो हमारा जो एक किस्त की राशि है, यहाँ पर हमने किस्त की राशि लिख लिया जो कि चार हज़ार रुपये एक लाख रुपए की है। अब हमने ये निकाला कैसे, तो हमने बैठक में ये तय किया कि स्व सहायता समूह अधिकतम कितने माह तक सी I F की राशि ले सकते हैं, तो 24 माह तक ले सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर 25 माह लिखा है। 25 माह के अनुसार एक महीने की किस्त राशि चार हज़ार रुपये आती है एक लाख की। उसी के हिसाब से हमने यहाँ पर जो 75 पैसा है वो यहाँ पर ब्याज लगाया है स्व सहायता समूह के ऊपर, तो उसका एक महीने का एक लाख का ब्याज यहाँ पर हमारा सात सौ पचास रुपये हो जाता है। तो ये हमारी पहली बैठक में किस्त वापसी आ रही है। इसके आगे आपको यहाँ पर बकाया का कॉलम मिलता है, क्योंकि अभी यहाँ पर वर्तमान में कोई भी बकाया नहीं है, इसलिए यहाँ पर हमने जीरो लिखा है। अब आप यहाँ पर एक और चीज़ देख रहे होगे कि जो ये शेष राशि है, शेष राशि यहाँ पर आपको छियानवे हज़ार रुपये देखने को मिल रही होगी, क्योंकि एक लाख में से चार हज़ार की हमारी किस्त वापसी हो गई और हमारे पास छियानवे हज़ार रुपये यहाँ पर शेष राशि आ चुकी है। इसके बाद यहाँ पर हमारा अंतिम शेष जो राशि है वो भी छियानवे हज़ार रुपये होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारा अंतिम शेष अगले बैठक का प्रारंभिक राशि हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको यह पहली बैठक समझ में आ गई होगी। दूसरी बैठक यहाँ पर हम देखते हैं। यह है दूसरी बैठक माह जून की। हमने यहाँ पर जून महीना ले लिया है। सभी स्व सहायता समूह के यहाँ पर आपको नाम देखने को मिल रहे होंगे जिन्होंने राशि ली थी। अब आपको यहाँ पर प्रारंभिक राशि देखने को मिल रही होगी। प्रारंभिक राशि में वही राशि है जो पिछले माह की बैठक में अंतिम शेष राशि थी। इसी में से स्व सहायता समूह को किस्त वापसी करनी है। अब यहाँ पर हमारा पिछला बकाया कुछ नहीं था इसलिए जीरो जीरो है।
यहाँ पर हमारा ज़ीरो ज़ीरो है। बकाया के साथ इस माह की मांग राशि ये भी ज़ीरो ज़ीरो आएगी। इस माह में वापसी जो राशि है वो यहाँ पर चार हज़ार रुपये आ चुकी है। पहले समूह की आ गई, दूसरे समूह की आ गई, लेकिन तीसरे समूह की यहाँ पर नहीं आई। तो हमने उसे कैसे लिखा है, देखिए जो दूसरा और तीसरा तीसरा समूह है जिसने हमें यहाँ पर राशि नहीं दिया, उसको हमने बकाया वाले कॉलम में उसकी जानकारी लिख दी कि इनकी जो किस्त है वो टोटल यहाँ पर चार हज़ार रुपये बकाया हो गई और इनका जो ब्याज है ये भी यहाँ पर बकाया हो गया। अब आप एक चीज़ देख रहे होगे कि इनकी जो शेष राशि है, जैसे कि ज्योति समूह की हम शेष ऋण राशि देख रहे हैं, ये है यहाँ पर बयानवे हज़ार रुपये, लेकिन जिस समूह ने राशि इस बैठक में जमा नहीं की उनकी यहाँ पर शेष राशि है छियानवे हज़ार रुपये। तो अब आप समझ गए होंगे कि इस बैठक में छियानवे हज़ार रुपये पहले ऊपर के दो समूह ने जमा कर दिए, तो छियानवे हज़ार में से हमने चार हज़ार रुपये माइनस कर दिए, हमारा जो शेष ऋण राशि है वो आ गया बयानवे हज़ार रुपये। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है। अब यहाँ पर आपकी जो अंतिम शेष राशि है ये आपके आखिरी वाले समूह की अलग आएगी और ऊपर में जो भी ये दोनों समूह हैं इनकी राशि अलग आएगी। तो आप देख रहे होंगे ऊपर के दोनों समूह की यहाँ पर अंतिम शेष राशि बयानवे हज़ार रुपये और आखिरी वाले समूह की यहाँ पर अंतिम शेष राशि छियानवे हज़ार रुपये। तो ये हमारी दूसरे महीने की V O D C भी कंप्लीट हुई। अब हम तीसरे महीने की यहाँ पर देखेंगे। तीसरा मंथ हमारा जो है कि जुलाई का आ चुका है और जुलाई के मंथ में हमने यहाँ पर डीसीबी भरी है तीनों ही समूह की, और तीनों ही समूह की यहाँ पर प्रारंभिक राशि आपको देखने को मिल जाती है जो कि बयानवे हज़ार, बयानवे हज़ार और यहाँ पर है ये छियानवे हज़ार। तो अब आपको यहाँ पर देखना है कि हमने जो पिछले महीने प्रेरणा समूह की राशि नहीं जमा की थी तो पिछले महीने तक बकाया वाले कॉलम में ये राशि आ चुकी है और ये ब्याज भी आ चुका है। अब बकाया के साथ इस माह की मांग राशि क्या होगी, क्योंकि पिछले महीने का भी हमने किस्त जमा नहीं किया और ब्याज जमा नहीं किया और इस महीने का अब हम जमा करने वाले, तो बकाया के साथ इस महीने हमारी मांग राशि दोगुनी हो जाएगी क्योंकि पिछली किस्त और इस किस्त को हम जोड़ लेंगे। तो पिछले महीने का चार हज़ार रुपये, इस महीने का चार हज़ार रुपये, टोटल आठ हज़ार रुपये हो गया। और यहाँ पर जो ब्याज है वो भी यहाँ पर काउंट हो जाएगा पिछले महीने का और इस महीने का। अब आपको यहाँ पर इस माह में वापसी देखने को मिलेगी, तो यहाँ पर आपको चार हज़ार रुपये पहले समूह का, दूसरे समूह का चार हज़ार रुपये और ब्याज भी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन तीसरे समूह का आपको यहाँ पर जो इस माह में वापसी आई है वो आठ हज़ार रुपये देखने को मिलेगी, क्योंकि जो पिछली किस्त जो हमने हमारे इस समूह की रुक गई थी वो भी अगली बैठक में यहाँ पर अब जमा हो गई और उसका ब्याज भी यहाँ पर जमा हो गया। आगे आपको अंतिम शेष देखने को मिल रहा होगा, सभी का अंतिम शेष यहाँ पर आ चुका है।
अट्ठासी हज़ार रुपये। तो इसी प्रकार से आपको भी V O D C B complete करना है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको V O D C B हर महीने की बैठक में जमा करने का समझ में आ गया होगा। अगर से आपको सी एल एफ का भरना है V O D C B तो वो भी कुछ इसी तरीके से होगा। और अगर से आपको समझ में नहीं आता है तो प्लीज़ कमेंट करिए कि हमें सी एल एफ का भी डी सी बी समझा दीजिए, मैं उसके लिए अलग से वीडियो अपलोड कर दूंगा। और अगर से किसी को भी रजिस्टर ऑर्डर करना है तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पर ऑर्डर, ऑर्डर कर सकते हैं और अपने पते पर आप बुलवा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको जानकारी समझ में आई होगी। वीडियो को अपने ग्राम संगठन वाले ग्रुप में शेयर करिए, जो भी आपके ग्रुप है वहाँ पर शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझ में आ सके कि V O D C B किस प्रकार से भरनी है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ, तब तक जय हिंद।